अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे anticoagulant drugs and antiplatelet agents के बारे में, ठीक है। फार्मा का ये जो है ना आपके पास टॉपिक है, इसमें हम जो है ना anticoagulant and antiplatelet agents के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको नॉर्मल Coagulation पाथवे बताऊंगा। ये मैंने बेसिकली आपको बताया था, ठीक है। Coagulation वाले जो है ना वीडियो में जो पैथो में मैंने कवर किया था, वहाँ पर भी मैंने आपको ये ड्रग्स वहाँ पर भी बताए थे, ठीक है। ताकि जो है ना आपको अभी जो पढ़ा रहा हूँ ये जो है ना आपको इसी वहाँ पर इसीलिए बताया था कि ये ये आपको समझने में आसानी हो, ठीक है। चलो जो है ना टॉपिक थोड़ा लंबा होने वाला है, जल्दी से करते हैं, ठीक है इसको, ठीक है। पहले मैं आपको नॉर्मल बताऊँगा, ठीक है। जैसे हम चलते हैं, ये क्या प्लेटिलेट, let suppose यहाँ पर कोई भी जो है ना वेसल इंजरी हुई है, यहाँ पर ब्लीडिंग हो रही है। अब ब्लीडिंग को स्टॉप करना है, नॉर्मल नॉर्मल बता रहा हूँ आपको। अब नॉर्मल आपके पास यहाँ पर वॉन विलीब्रैंड फैक्टर आता है, उस पर जो है ना जो है ना प्लेटिलेट पर एक रिसेप्टर होता है, जी ग्लाइकोप्रोटीन वन बी रिसेप्टर, उसके थ्रू ये यहाँ पर वॉन विलीब्रैंड फैक्टर के वॉन विलीब्रैंड फैक्टर से ये अटैच होता है, ठीक है। अच्छा, ये भी यहाँ पर, ये भी प्लेटिलेट है, ये भी ऐसे होगा। अब देखें जैसे ही ये यहाँ पर हुआ तो ये ना प्लेटिलेट यहाँ पर जो है ना क्या होते हैं, एक्टिव हो जाते हैं। ये प्लेटेड प्लेटिलेट एक्टिव हो जाते हैं। जब प्लेटिलेट एक्टिव होते हैं तो इनका जो कैल्शियम जो लेवल है ना आपके पास इंट्रासेल्यूलर, वो बहुत बढ़ जाता है। जो इंट्रासेल्यूलर कैल्शियम जब इनका बढ़ता है तो यहाँ पर प्लेटिलेट्स में ना यहाँ पर क्या होते हैं, इनमें ग्रेन्यूल्स होते हैं, और ये ग्रेन्यूल्स क्या करते हैं, ये इस ग्रेन्यूल्स को रिलीज़ करते हैं, और उस उन ग्रेन्यूल्स में आपके पास होता है A D P, thromboxane A two, fibrinogen and calcium होता है, ठीक है। अब ये प्रोसेस नॉर्मली क्यों नहीं हो रहा होता, because normally आपके पास जो आ, सेल है ना, सेल में आपके पास साइक्लिक एएमपी की लेवल बहुत ज़्यादा होती है, और साइक्लिक एएमपी इंट्रासेल्यूलर कैल्शियम को इनहिबिट करता है, ठीक है। नॉर्मली ये होता है। अब जब यहाँ पर Coagulation होगी तो यहाँ पर ना इसके साइक्लिक एएमपी एमपी को आपने इनहिबिट करना है, तो इसको इनहिबिट करता है आपके पास क्या, phosphodiesterase three. Phosphodiesterase three जब साइक्लिक एएमपी को इनहिबिट करेगा तो आपके पास कैल्शियम की लेवल और भी बढ़ती जाएगी, एंड कैल्शियम की लेवल जब बढ़े बढ़ेगी तो ये क्या कर रहा था, इस ग्रेन्यूल्स को रिलीज़ करवा रहा था। ये ग्रेन्यूल आपके पास क्या है, A D P, thromboxane A two, fibrinogen and आपके पास क्या है, कैल्शियम है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये यहाँ पर मैंने फिर से वही कर दिया जो जो है ना Coagulation वाले वीडियो में किया था। इंजरी के बाद जो है ना फ़ौरन आपके पास क्या होती है, वेजो कंस्ट्रक्शन होती है, ठीक है। उसके बाद ये पूरा मैकेनिज्म होगा। अब एडीपी क्या कर, ADP is the platelet aggregator and platelet जो है ना आपके पास क्या जो है ना एग्रीगेटर होता है। एडीपी क्या करेगा, ये बाकी बकिया प्लेटिलेट्स पर आकर बाइंड करेगा। लाइक ये वाला प्लेटिलेट है, इस पर जो है ना एडीपी का रिसेप्टर होता है, जिसे हम बोलते हैं क्या, P two Y twelve receptor. P two Y twelve receptor आपके पास किसके लिए होता है, एडीपी के लिए होता है। जब ये यहाँ पर बाइंड करेगा तो ये क्या करेंगे, एक्टिवेट करेंगे इंट्रासेल्यूलर कैल्शियम लेवल को, और इंट्रासेल्यूलर कैल्शियम लेवल बहुत बढ़ जाएगा। अब इंट्रासेल्यूलर कैल्शियम लेवल क्या कर रहा था, ये ग्रेन्यूल्स रिलीज करवा रहा था, and thromboxane A two क्या करेगा, it is vasoconstrictor and जो है ना आपके पास यहाँ पर मैंने लिखा है thromboxane A two is the platelet aggregator and vasoconstrictor, ठीक है। इसकी वजह से आपके पास क्या क्लॉट बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्या था, फाइब्रिनोजन। फाइब्रिनोजन आपके पास ना इसमें क्या मेशवर्क बनाएगा एंड कैल्शियम वही करेगा। अब कैल्शियम का, कैल्शियम का ना एक और अलग फंक्शन होता है। कैल्शियम क्या करता है, ये रिसेप्टर है, इस रिसेप्टर को हम बोलते हैं क्या, G glycoprotein two B three A receptor. Glycoprotein two B three A receptor को क्या करता है, स्टेबलाइज करता है, मतलब क्या इसको स्टिमुलेट करता है। अब जैसे ये स्टिमुलेट होंगे, इस साइड के भी स्टिमुलेट होंगे, तो ये दोनों रिसेप्टर, दोनों साइड के, ये भी प्लेटिलेट है, ये भी प्लेटिलेट, इन दोनों के जो रिसेप्टर हैं ये क्या करते हैं, ये ना आप आपस में एक फाइब्रिनोजन मॉलिक्यूल को, ये क्या आपके पास फाइब्रिनोजन है, फाइब्रिनोजन, ये इस फाइब्रिनोजन मॉलिक्यूल को ना क्या करते हैं आपस में अटैच, दोनों ना क्या करते हैं इसको होल्ड करते हैं यहाँ पर। जैसे ही इसको होल्ड करेंगे, जो बाकी के फाइब्रिनोजन या फिर फिब्रिन या फिर प्लेटिलेट जो भी आएगा वो यहाँ पर आकर जो है ना जमा होता जाएगा, जमा होता जाएगा एंड यहाँ पर क्लॉट बन जाएगा, ठीक है। ये क्या नॉर्मल क्लॉट की फार्मेशन होती है। उसके बाद ये जो इंट्रासेल्यूलर कैल्शियम है, ये इंट्रासेल्यूलर कैल्शियम ये एक और प्रोटीन और जो एक एंजाइम को एक्टिवेट करता है। ये एंजाइम है आपके पास क्या, फास्फोलाइपेसी। फास्फोलाइपेसी क्या करेगा, ये प्लेटिलेट की सेल मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन को डिग्रेड करेगा, सेल मेम्ब्रेन को डिग्रेड करके यहाँ से अरिकाडोनिक एसिड बनाएगा और अरिकाडोनिक एसिड आपके पास क्या बनाएगा, थ्रोम्बोक्सिन ए टू। यहाँ पर एक एंजाइम होता है जिसे हम बोलते हैं क्या, कॉक्स वन। कॉक्स वन भी होता है, कॉक्स टू भी होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं साइक्लोऑक्सीजनेज पाथवे को डिस्कस, ये यार ये मैंने बहुत डिस्कस किया है, ठीक है, पिछले वाले वीडियोज़ में, तभी इसको मैं जल्दी से लेके जा रहा हूँ। यहाँ पर क्या होता है, एक जो अरेकिडोनिक एसिड ना दो पाथवेज में जाता है, cyclooxygenase pathway and lipoxygenase pathway. Cyclooxygenase pathway से पाथवे में से आपके पास ये बनता है थ्रोम्बोक्सिन ए टू। यहाँ पर एक एंजाइम होता है कॉक्स एंड कॉक्स वन होता है एंड कॉक्स टू भी होता है, साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम कॉक्स का मतलब है, ठीक है, ये होता है। एंड थ्रोम्बोक्सिन ए टू यहाँ पर प्लेटिलेट एग्रीगेशन एंड वेजो कंस्ट्रक्शन करता है, ठीक है, ये नॉर्मल हो रहा होता है। उसके बाद यहाँ पर आके आपके पास एक एक्सट्रिंसिक पाथवे आता है Coagulation का, एक इंट्रिंसिक पाथवे आ जाता है Coagulation का। अब इंट्रिंसिक पाथवे में बेसिकली आपके पास कौन सा फैक्टर रिलीज होता है, factor twelve, factor twelve, factor twelve active में होता होगा। फैक्टर ट्वेल्व एक्टिव क्या करेगा, फैक्टर इलेवन को एक्टिव करेगा, फैक्टर इलेवन ओ सॉरी फैक्टर इलेवन को एक्टिव करेगा एंड फैक्टर इलेवन फैक्टर नाइन को एक्टिव करेगा एंड फैक्टर नाइन आपके पास क्या करेगा, फैक्टर टेन को एक्टिव करेगा एंड फैक्टर टेन क्या करेगा, प्रोथ्रोम्बिन को कन्वर्ट करेगा into the thrombin and thrombin क्या करेगा, फाइब्रिनोजन को कन्वर्ट करेगा इनटू द फाइब्रिन. अब ये फाइब्रिन क्या करेगा, लेट सपोज ये क्या है, ये वेसल है, ये वेसल यहाँ पर क्या बन गया, ये क्लॉट है। अब इस क्लॉट के ऊपर ये क्या करेगा, फाइब्रिन क्या करेगा, अपना जो पूरा मेशवर्क है ये इसके ऊपर क्या करेगा, मेशवर्क डाल देगा और ये इस क्लॉट को क्या करेगा, स्टेबल कर देगा। मतलब क्या, इसको क्या करेगा, आ, जो है ना इनसॉल्यूबल कर देगा। बेसिकली Coagulation की डेफिनेशन होती है conversion of soluble fibrinogen into insoluble fibrin, मतलब क्या ये इस क्लॉट को इनसॉल्यूबल कर देगा, ठीक है। ये क्या था, एक्सट्रिंसिक पाथवे था, ओ सॉरी इंट्रिंसिक था। अब एक्सट्रिंसिक पाथवे में क्या होता है, आपके पास टिश्यू फैक्टर रिलीज होता है, टिश्यू फैक्टर एक्टिवेट करता है फैक्टर सेवन को एंड फैक्टर सेवन क्या करता है, फैक्टर टेन को एक्टिव करता है एंड जो है ना फाइनल कॉमन पाथवे यही होता है।
ये आपको पूरा पता है, ये मैं इसीलिए इसको जो है ना बहुत जल्दी से लेके जा रहा हूँ, ठीक है। ये हो रहा होता है इसमें। अब यहाँ पर जो फैक्टर्स हैं like factor two, factor seven, factor nine, factor ten, ये ये चारों factors are dependent upon the vitamin K. अब विटामिन के के डिपेंडेंट हैं तो यहाँ पर जो है ना अलग सा फंक्शन होगा। Let suppose this the vitamin K. Vitamin K के दो फॉर्म होते हैं, एक होता है आपके पास क्या रिड्यूस्ड फॉर्म। अब जो रिड्यूस्ड फॉर्म है वो कन्वर्ट होता है किसमें, एपिक जो है ना विटामिन के एपॉक्साइड फॉर्म। अब this epoxide form activates these factors. ये क्या है, ये क्या इस जो है ना two seven nine ten factors को एपॉक्साइड फॉर्म आपका एक्टिवेट करता है। दिस एपॉक्साइड फॉर्म जो है ना आपके पास वापस कन्वर्ट होता है किसमें, into the reduce form by enzyme known as vitamin K जो है ना एपॉक्साइड रिडक्टेस, रिडक्टेस एंजाइम होता है, रिड्यूस करता है इसको। अब देखिए ये जो है ना ये साइकिल चलती रहती है, चलती रहती है, ये इसको बार बार एक्टिवेट करता रहता है नॉर्मली, ठीक है, ये नॉर्मल होता रहता है, ये नॉर्मल बता रहा हूँ अभी ये। उसके बाद आ, ये हो गया। अच्छा अब देखिए यहाँ पर क्लॉट बन गया, ये ऐसे क्लॉट, अगर ये क्लॉट आपके पास इरेगुलर बन रहे हैं, मतलब क्या आपकी आपको नीड नहीं है इन क्लॉट्स की, तो इनको हम जो है ना डिग्रेड कैसे करेंगे अभी हम वो पढ़ेंगे। इनमें anticoagulant and antiplatelet agents में हम वही करेंगे पूरा, ठीक है। अब देखिए अगर मैं इस glycoprotein two B three A के इनहिबिटर दे दूँ तो यहाँ पर फाइब्रिनोजिन नहीं आएगा, फाइब्रिनोजिन नहीं बनेगा, नहीं होगा तो यहाँ पर प्लेटिलेट की एग्रीगेशन नहीं होगी। Glycoprotein two B three A receptor inhibitor आपके पास कौन से होते हैं, जो है ना आपके पास क्या एब्सिक्सिमैब, एप्टीफाइब, एप्टीफाइबेटाइड एंड टायरोफिबेन। इनको मैं बेसिकली बहुत डिटेल में डिस्कस करूँगा बाद में, ठीक है। अभी के लिए अगर ये आपने पेज कर लिया ना तो आपके बहुत सारे एमसीक्यूज़ इसमें से बनते हैं, बिकॉज वो जो है ना आपको इतना मुश्किल नहीं दे रहे होते एमसीक्यूज़। होप कि आपको इतना क्लियर हो गया होगा। उसके बाद अगर मैं ये इस रिसेप्टर के इनहिबिटर इनहिबिटर दे दूँ, मतलब क्या जो है ना पी टू वाइटोलिव रिसेप्टर, मतलब क्या ए डी पी यहाँ पर बाइंडिंग करेगा, ए डी पी बाइंडिंग करेगा तो इंट्रासेलुलर कैल्शियम यहाँ पर क्या होगा, जो है ना कम हो जाएगा, ठीक है। तो आपके पास ये पूरा मैकेनिज्म फिर से नहीं होगा। तो जो है ना इसके रिसेप्टर इनहिबिटर कौन से होते हैं, P two Y twelve receptor inhibitor, prasugrel, prasugrel जो है ना cangrelor and ticagrelor, clopidogrel and ticlopidine. Don't forget the tick जो है ना क्लोपिडोग्रिल, मोस्ट वाइडली ड्रग है ये, ठीक है, क्लोपिडोग्रिल। ये मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊँगा बाद में। उसके बाद हम दे रहे होते हैं क्या जो है ना this enzyme inhibitor, phosphodiesterase three inhibitor. Phosphodiesterase three क्या कर रहा था, साइक्लिक एएमपी को इनहिबिट कर रहा था। साइक्लिक एएमपी जब इनहिबिट हो रहा हो रहा था तो क्या कर रहा था, इंट्रासेलुलर कैल्शियम बढ़ बढ़ रही थी। अब जब साइक्लिक एएमपी को लेट सपोज मैं इस एंजाइम को इनहिबिट कर दूं तो ये एंजाइम को मैंने इनहिबिट किया तो ये साइक्लिक एएमपी को इनहिबिट नहीं करेगा। ये जब ये साइक्लिक एएमपी को इनहिबिट नहीं करेगा तो cyclic AMP normally intracellular calcium level को कम करता है, मतलब क्या उसको इनहिबिट करता है। तो इस एंजाइम के इनहिबिटर देंगे तो वो भी आपके पास Anticoagulants होते हैं। तो इसके इनहिबिटर्स आपके पास क्या होते हैं, जो है ना सिलोस्ट सिलोस्टाजोल एंड डायपायरिडमी डायपायरिडामोल, ये दोनों ये दोनों दे रहे होते हैं, ठीक है। ये मैं आपको ये भी मैं आपको बाद में बताऊंगा पूरे। अच्छा, उसके बाद यहाँ पर दे, देख रहे हैं ये हम देते हैं क्या, कुछ ड्रग्स होते हैं जो टेन ए फैक्टर को टेन ए फैक्टर को इनहिबिट करते हैं। अब देखें टेन ए फैक्टर आपके पास क्या है, टेन एक्टिव, ये इंट्रिंसिक का भी है, एक्सट्रिंसिक भी यहीं यहीं पर आ रहा है। तो इसके इनहिबिटर्स आपके पास क्या होते हैं, एपिक्साबेन, रिवरोक्साबेन, एडोक्साबेन एंड बेट्रिक्साबेन। ये सारे ड्रग्स हम दे रहे होते हैं किसमें, जो है ना टेन ए डायरेक्ट इनहिबिटर होते हैं ये, ठीक है। उसके बाद हम क्या देते हैं, thrombin inhibitor. ये क्या है, थ्रोम्बिन है। अगर मैं थ्रोम्बिन को इनहिबिट कर दूँ, ये फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में नहीं कन्वर्ट करेगा, तो यहाँ पर क्या होगा, फाइब्रिन का मेश वर्क नहीं बनेगा। इसमें आपके पास आता है डब्बिगाट्रेन एंड जो है ना अर्गेट्रोबेन, बिवलीरुडिन एंड डेसीरुडिन। बेसिकली डब्बिगाट्रेन आप ओरल देते हैं, ये तीनों ड्रग्स आप आईवी देते हैं, ठीक है। अच्छा, ये भी आपको क्लियर हो गया। एंड हम एक और ड्रग देते हैं जो इस विटामिन के इनहिबिटर होता है, वो वो is your warfarin. Warfarin क्या करता है, आपके पास विटामिन के रिडक्टेज, एपॉक्साइड रिडक्टेज वो इनहिबिट करता है, तो ये साइकिल नहीं होगी, तो ये फैक्टर्स इनहिबिट हो जाएंगे, ठीक है। Warfarin is the only drug which inhibit intrinsic as well as extrinsic, because vitamin K dependent factors कौन से हैं, टू सेवन नाइन टेन। अब देखिए सेवन किस में आ रहा है, ओनली एक्सट्रिंसिक में आ रहा है, तो ये सेवन को भी इनहिबिट कर सकता है, टेन को भी कर सकता है, नाइन को भी कर सकता है एंड टू को भी कर सकता है। बेसिकली जो है ना आपके पास prothrombin is the factor two, prothrombin को हम फैक्टर टू भी कहते हैं, ठीक है, ये नॉर्मल होता है। अच्छा, उसके बाद यहाँ पर ना क्या होता है, नॉर्मल, ये नॉर्मल बता रहा हूँ, नॉर्मली आपके पास ना ब्लड में होता है हेपरिन सल्फेट। ये क्या है, हेपरिन सल्फेट है। हेपरिन सल्फेट बाइंड करता है किसके साथ, एंटी थ्रोम्बिन थ्री मॉलिक्यूल के साथ। एंटी थ्रोम्बिन थ्री क्या करता है, थ्रोम्बिन को क्लीव करता है। ये क्या कैंची है, मतलब क्या ये थ्रोम्बिन को क्लीव करेगा and factor factor ten factor ten A को भी इनहिबिट करेगा। ये नॉर्मल होता है आपके पास ब्लड में। अगर मैं कुछ ड्रग्स they दूं जो एंटी थ्रोम्बिन थ्री को एक्टिवेट करें, क्या एंटी थ्रोम्बिन थ्री को जो ड्रग्स एक्टिवेट करें वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, थ्रोम्बिन को इनएक्टिवेट करेगा एंड फैक्टर टेन को इनएक्टिवेट करेगा। Heparin sorry anti thrombin three जो एक्टिवेटर्स होते हैं आपके पास क्या होते हैं, हेपरिन होते हैं। क्या हेपरिन, ये हेपरिन सल्फेट नॉर्मल आपके पास ब्लड में होती है, जो है ना आपके पास हेपरिन हम देते हैं जो अनफ्रैक्शनेटेड हेपरिन होता है and low molecular weight heparin होते हैं, ठीक है, ये भी दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक और जो है ना सिस्टम हो रहा होता है जिसे हम बोलते हैं क्या, जो है ना फिब्रिनोलाइसिस। फिब्रिनोलाइसिस का मतलब क्या होता है, अगर क्लॉट आपके पास बन गया तो क्लॉट बन गया तो आपके पास वेसल को आपने क्या करना है, लेवल करना है। अब उसको लेवल करने के लिए नॉर्मल मैकेनिज्म क्या होता है, यहाँ पर आपके पास जो एंडोथेलियम में रिलीज करती है क्या, T P A, tissue plasminogen activator. Tissue plasminogen activator क्या क्या करता है, प्लाज्मिनोजन को कन्वर्ट करता है प्लाज्मिन में। अब प्लाज्मिन क्या करेगा, इस क्लॉट को डिग्रेड करेगा, मतलब क्या इस क्लॉट की ब्रेक डाउन करेगा, ठीक है। अब जो ड्रग हम दे रहे हैं जो इस tPA को एक्टिवेट करें, तो वो ड्रग क्या करेंगे, इस प्लाज्मिन की बहुत ज़्यादा फॉर्मेशन करवाएंगे, क्लॉट की डिग्रेडेशन करवाएंगे। इसके आपके पास क्या आते हैं, tPA activator क्या होते हैं, एटल जो है ना जो है ना इसके ड्रग्स आपके पास कौन से होते हैं, alteplase, alteplase, tenecteplase, reteplase, urokinase and streptokinase, ठीक है। अच्छा, अभी के लिए सिर्फ इतना ही, बाकी जो है ना आपके पास मैं इनकी पूरी की पूरी डिटेल बाद में आपको बताऊंगा, ठीक है।